Hello welcome back friends, news for you में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, जहां आपको मिलती है rajasthan या फिर अन्य सभी ज़िलों से संबंधित जितने भी सरकारी जॉब रिलेटेड जो नोटिफिकेशन है, लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट्स है, वो आपको बिल्कुल सही और एकदम प्रूफ के साथ यहाँ पे सारी जानकारी और सबसे पहले उपलब्ध करवाई जाती है। सो, उम्मीद करता हूं दोस्तों आपने अपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर रखा होगा आगे के अपडेट्स पाने के लिए। अगर नहीं किया तो आपको दबाना नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे, और साथ ही जो साइड में घंटी बटन होगा उसे दबा लेना है, जिससे कि rajasthan patwari अन्य rajasthan की सभी वैकेंसीज से रिलेटेड और अन्य सभी जिलों से संबंधित जो अपडेट्स है वैकेंसीज की या फिर नोटिफिकेशन होता है, कुछ भी लेटेस्ट अपडेट होती है, वो आपको यहाँ पर उपलब्ध करवाई जाती है बिल्कुल सही और एकदम प्रूफ के साथ। तो मिस ना करेगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम इस वीडियो में बात कर रहे हैं rajasthan patwari bharti 2019 को लेकर यहाँ पे हम इस वीडियो में बात करेंगे। सो गाइस, ये तो आप सभी काफ़ी दिनों से सुन ही रहे होंगे कि rajasthan में पटवारी की वैकेंसी आने वाली है 2000 3000 कितनी, ठीक है। तो इसी के संदर्भ में यहाँ पे ये तो पक्का है कि वैकेंसीज तो आएगी, कब आएगी ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और qualification वगैरह को लेकर यहाँ पे एक बड़ी अपडेट्स है, काफ़ी बड़ा नुकसान है स्टूडेंट्स को, तो वो चीज़ यहाँ पे देखेंगे। तो देखिए यहाँ पे ऑफिशियल फ्रेज ये के नोटिफिकेशन है, यहाँ पे एक ऑफिशियल प्रेस नोट है जो स्टूडेंट्स के लिए नहीं है, लेकिन ये मैं आपको बताता हूँ ये किसके लिए है। ये है जिला कलेक्टर्स के लिए, जो समस्त जिला कलेक्टर है उनके लिए नोटिस जारी किया है, जो राजस्व मंडल rajasthan अजमेर है इसके द्वारा। और जो पटवारी की भर्ती निकाली जाती है वो इसी के द्वारा भरी जाती है, राजस्व मंडल के द्वारा, ठीक है। चलिए यहाँ पे नोटिस की डेट भी आप देख लीजिएगा, तेरह दो दो हज़ार उन्नीस को ये नोटिस जारी किया गया है, ठीक है। तेरह दो दो हज़ार उन्नीस को आप देख सकते हैं। और ये नोटिस किसके लिए है, जो पटवारी भर्ती हेतु शैक्षणिक योग्यता स्नातक होने के संबंध में ये नोटिस जारी किया गया है, ठीक है। यानी कि समझ ही गए होंगे आप कि जो पटवारी की भर्ती की जो योग्यता है वो कितनी कर दी गई है, स्नातक कर दी गई है। ये एक यहाँ पे आपको लग रहा है कि ये कुछ लग रहा है, कुछ झूठा लग रहा है, तो मैं आपको इसके साथ एक और जो पत्र जो संकलन है वो अभी आपको नीचे बताऊंगा। दूसरा जो इसका नोटिफिकेशन जारी हुआ है इसके रिलेटेड वो भी आपको नीचे बताऊंगा, तो आपको अच्छे से जो है यकीन हो जाएगा, ठीक है। सेकंड थिंग ये हो गई हमारे। दूसरा यहाँ पे हम बात करते हैं, इसको पूरा पढ़ के मैं आपको बता देता हूँ। देखिए महोदय, उपरोक्त विषय अंतर्गत निवेदन है कि राजस्व ग्रुप से इस विभाग जयपुर के पत्र परिपत्र क्रमांक, ये क्रमांक है और ये दिनांक उन्नीस सात दो हज़ार अट्ठारह को जारी किया गया था, जो भी इसके साथ संकलन किया गया है द्वारा पटवारियों की शैक्षणिक योग्यता स्नातक कर दी गई है। देखिए यहाँ पे ये चीज़ आप गौर करिएगा, दिनांक उन्नीस सात दो हज़ार अट्ठारह को एक नोटिस जारी किया गया था, आपको पता हो तो, जो रेवेन्यू डिपार्टमेंट है उसी के द्वारा, ठीक है, पटवारी की भर्ती के लिए। और वो किससे संबंधित था, स्नातक करने के संबंध में वो नोटिस था, वो मैं आपको बता देता हूँ। और ये बोल रहा है कि वो नोटिस भी इसके साथ संकलन किया गया है जो भेजा गया है जो जिला कलेक्टर्स को उनको लिए, ठीक है। तो वो नोटिस आपको यहाँ पे मैं बता देता हूँ। देखिए उन्नीस सात दो हज़ार अट्ठारह को जारी किया गया था और उसका जो क्रमांक है ये देख सकते हो आप, मैं नीचे बताता हूँ, सेम ये यहाँ पे देख सकते हो वही क्रमांक है और यहाँ पे ये उन्नीस सात दो हज़ार अट्ठारह को जारी किया गया है, ठीक है।
इसमें देखिए मैं ये काफ़ी लंबा चौड़ा है, लेकिन मैं शॉर्ट में जो मेन चीज़ है अपनी वो डिस्कस कर लेता हूँ यहाँ पे। इसके अनुसार देखिए जो पटमा पटवारी जो वैकेंसीज होगी उनके लिए जो qualification है वो कितनी कर दी है, बैचलर डिग्री कर दी गई है from university established by a law और any other equivalent qualification recognised by the government. ठीक है, यानी कि जितने भी जो मतलब कि बैचलर डिग्री होगी अगर आपके पास, तो ही आप जो है इसके लिए फॉर्म भर सकते हैं पटवारी के लिए। ठीक है, तो ये चीज़ पहले से उन्होंने निकाल दी थी, लेकिन इसको यहाँ पे अप्लाई करवाने के लिए जो है ये परिपत्र जारी किया गया है, या फिर इसका आधार कार्रवाई किया जाना सुनिश्चित करवाने के लिए ही ये नया नोटिस जारी किया गया है। ठीक है, तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। तो हमारी जो qualification है वो कितनी हो गई है पटवारी के लिए, ट्वेल्थ प्लस नहीं है, मतलब ट्वेल्थ नहीं है, अब यहाँ पे आपको ग्रेजुएशन या स्नातक की डिग्री चाहिए होगी इसके अंदर। तो ये काफ़ी बड़ा झटका और नुकसान हुआ है जो स्टूडेंट्स ट्वेल्थ से इसको फॉर्म को भरना चाह रहे थे, उम्मीद बैठ लगाए बैठे थे, तो ये चीज़ आप ध्यान रख लीजिएगा। ठीक है, सेकंड थिंग निकल के आते हैं यहाँ पे कि जो इसकी वैकेंसी है वो कब जारी होगी और कितनी वैकेंसीज होगी। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे लेटेस्ट नोटिफिकेशन के हिसाब से ये जो प्रोसेस है इसकी डिपार्टमेंटल प्रोसेस वो पूरी की जा रही है। तो इसके हिसाब से अगर हम आइडिया लगाएं तो इसकी जो वैकेंसीज है वो बहुत ही जल्दी जो है यहाँ पे जारी होने वाली है। अब कितने पदों पर जारी होगी तो देखिए ऐसा कोई Official नोटिफिकेशन तो है नहीं, लेकिन यहाँ पे काफ़ी सारे न्यूज़पेपर्स की अगर बात करें तो देखिए जैसे कि यहाँ पे rajasthan patwari में दो, rajasthan में दो हज़ार पटवारियों की भर्ती होगी। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे उत्तर प्रदेश, सॉरी अजमेर से ये प्रेस नोट निकला है, प्रदेश में पटवारियों की रिक्त पड़े पदों की भर्ती की कवायद शुरू हो चुकी है। राजस्व मंडल द्वारा दो हज़ार पदों पर यह नियुक्ति की जाएगी। इसका आयोजन जो है जल्दी आपको यहाँ पे मिल जाएगा, नोटिफिकेशन वगैरह जो है तैयार किया जा रहा है इसका, और उम्मीद करते हैं इसका जो है नोटिफिकेशन अगले महीने में या फिर जो है निकल सकता है अगले महीने के लास्ट तक। ठीक है, तो इसका जो प्रोसेसिंग है वो कम हो रही है और जल्दी आ जाएगी इसकी वैकेंसीज। तो ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होगी। फिर भी कुछ डाउट है आपके मन में तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा और अपडेट्स पाने के लिए अपने चैनल पर जुड़े रहिएगा। Thank you, धन्यवाद।